कि ऐसी ही आतंकी साजिश्पर आतंकी साजिश्पर बनी फिल्म केरला स्टोरी केरला स्टोरी की इन दिनों काफी चर्चा है कहते हैं केरला स्टोरी सिर्फ एक राज्य में हुई कि आतंक बादियों की छद्म नित्यों की साजिश्पर आधारित है कि देश का इतना खुपसुरत राज्य जहां के लोग इतने परिश्रमी और प्रतिभास आली होते हैं उस केरला के मैं चल रही आतंकी साजिश्पर खुलासा ये केरला स्टोरी फिल्म में केरला फाइल्स फिल्म में उसे किया गया है हम देश के पदान मंत्री से ये रेक्वेस्ट करना चाह रहे है कि पदान मंत्री करना टका का चुनाओ जरूर है मगर पाकिस्तान से आतंगवादी आकर हमारे पांच सिपाईों को जान से इनकी जान ले लिए मनिपूर जल रहा है लोग अपने घरों को छोड़ कर भाग रहे हैं गाउं जल रहे हैं चर्चिस को जला दिया जा रहा है और पदान मंत्री जो है उस एक गंदी पिक्चर के बारे में जो जूट पर मुबनी है उसका प्रमोशन करना टका के विदान सबा के चुनाओं में कर रहे हैं ये बड़ी अफसोस की बात है के देश के पदान मंत्री को जहां पर तوج्जो लेना था वहां पर तوج्जो कम ले रहे हैं और आकर उस पिक्चर के बारे में बात कर रहे हैं जो पिक्चर में कहा गया केरल के बटीस हजार औरते आइसिस जॉइन कि उस पिक्चर में लिखा गया प्रमोशन में बात में कोई कोड को गए तो उसने कह दिया कि नहीं साथा खाली तीन नंबर है हम देश के पदान मंत्री से पूछना चाह रहे हैं अगर कोई पिक्चर फैक्ट पर बनाई गई है तो खुल कर को फैक्ट पर बनाई गई है अगर तुम फिक्चन पर बना रहे हैं तो बो फिक्चन पर बना रहे हैं तुम्हारा मसला हमारे बुर्खे को दिखाकर किसी को मुसलमान दिखाकर तुमको अपना पेट भरना है तुमको अगर पैसे कमाना है तो पिर याद रखो लोग उसको मुस्तरत कर देंगे हम परदान मंत्री इसको याद दिलाना चाह रहें कि जब अधनाज सिंग भारत के होम मिनिस्टर थे क्या उन्हों ने नहीं कहा था कि भारत के अल्व संक्यक समाज मुसलमानों का आइसिस और अल्खाइदा से दूर दूर तक कोई तालुक नहीं है वो दूर है उससे क्या खुद भारत के पदान मंत्री नरंदर मोडी ने नहीं कहा था कई बेनलखवामी फोरम पर और आज इसको जोड रहे हैं नफरत पहलाने की बात कर रहे हैं और देश के पदान मंत्री बोलते हैं कि सक्स सजा दो उनके तकरीर में कहा अपने भाशन में कि आप इन लोगों को सजा दीजिए क्या सजा देना चाहिए कौन सी सजा देना चाहिए और अगर देश के पदान मंत्री एक पिक्चर की स्टोरी को सही मान रहे हैं तो पदान मंत्री ये तो आपकी नाकामी है आपकी सरकार की नाकामी है कि आप अपनी नाकामी को खुबूल कर रहे हैं एकसब कर रहे हैं कि यू हैब बिन अंसकसफुल मगर एक चुनाव जीतने के लिए हमारे देश के पधान मंतरी वजीर आजम को इतना नीची आना पड़ता है एक चुनाव जीतने के लिए कि जूट और प्रपंगंडे को सामें रखना जो नफरत पहलाने का काम करती है हम आज यहां से हमारे प्रेमिनिस्टर से अपील करते हैं कि पाकिस्तान से जो टर्रिस्ट आ रहे हैं उनको रोको आप सरकार आप की है 370 आपने कॉंसिटूशनल ब्रीज करके हटाया आप क्यूं आकर वो लोग मार रहे हमारे सिपाईयों को ये 10-12 दिन में एक तो सिपाईयों की गाड़ी जा रही थी उस पर राकिट लांचर से उनको शहीद कर दिया और फिर कल आज पांच हमारे सिपाही मारे गए क्या हो रहा हमारे देश पर पदान मंत्री और बी जे पी आरेसेस के लोगों से पूछता हूँ जो हर थोड़ी देर को नेशनलिजम नेशनलिजम बोलते अरे तुम्हारा नेशनलिजम अब क्यों खामोश हो चुका है कहा गया तुम्हारा नेशनलिजम बताओ बोलो तुम्हारा नेशनलिजम का है हमारे सिपाही मारे जा रहे हैं पाकिस्तान से आकर और बी जे पी के आरेसेस के लोग उस पर बात नहीं करते हमारे देश में मनीपूर में चर्चों को जला दिया जा रहा है सिविल वार हो रही है मनीपूर में क्यों हो रही है क्योंकि बीजेपी ने डिवाइड एंड रूल की पालिसी मनीपूर में की आपने ट्राइबल्स के जो राइट्स थे किसी और को देने कि आप कोशिश कर रहे हैं हम उम्मीद करते हैं कि देश के परदानमंत्री वजीर आजम प्राइम मिनिस्टर थुरा टाइम निकालेंगे इन चीजों पर भी देखेंगे इन चीजों पर कॉंसंट्रेट करेंगे और रोकेंगे और हम दुआ करते हैं और उम्मीद करते हैं कि मनिपूर में अमन और शान्ती पैदा हो जाए और वहां के शेडूल ट्राइब के लोगों के स्टेटस को डिस्टर नहीं होना चाहिए ये मायम पार्टी डिमांड करती है आप किसी को स्टी में शामिल नहीं कर सकते ऐसा ही करके इसलिए मनिपूर में सब तमाशे हो रहे हैं